हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि आज सुबह सुबह आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोच रहे थे, उनकी एनर्जीज क्या थी, उनकी फीलिंग्स क्या थी, डीप फीलिंग्स क्या रहीं आज सुबह की, वो हम देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए करते हैं आज की रीडिंग को स्टार्ट। देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एनर्जी ऑरेकल डेक का यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। इससे मैं आपके पार्टनर की एनर्जी को चेक करती हूँ। डिवाइन हमें गाइड करें। ओके, डिवाइन हमें गाइड करें। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर के एनर्जीज। ओके, एप्रिसिएशन, इंडिसीजन। चलो कार्ड्स आपको दिखने चाहिए। Okay, fourth chakra, walking away. Okay, women holding a heart, strategy. Just a minute, ज़्यादा कार्ड्स हो गए हैं ना। Anxiety, okay, angel of love, okay, caring connection, and मेरे पास डिसीट का card. Okay, bottom of the deck है यहाँ पे number thirty and the garden and the gate का कार्ड है। आपके पार्टनर की एनर्जी के अनुसार से मुझे फील होता है कि आपके पार्टनर जो है ना, कुछ बदलाव का इंतज़ार करते हुए दिख रहे हैं। कुछ बदलाव, ऐसा लगता है जैसे कि ये पर्सन को पता है कि कैसे जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं <clears throat> या जो भी प्रॉब्लम्स हैं आप दोनों के रिश्ते में, उसको सही किया जा सकता है, उसको कैसे डील किया जा सकता है, आपके पार्टनर को ये पता है। बट फिर भी आपके पार्टनर कुछ कर नहीं पा रहे हैं। <clears throat> मुझे ऐसा फील होता है कि ये पर्सन कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं।
सब कुछ कहते हैं ना कि इनको हर एक चीज़ की दवा पता है कि क्या है क्या नहीं है, हर एक चीज़ की दवा पता है आपके पार्टनर को, बट उस दवा को यूज़ नहीं कर रहे हैं ये पर्सन। दवा भी है इनके पास, ऐसा नहीं है कि कहीं बाहर लेने जाना है, ऐसा भी नहीं है, दवा भी है इनके पास, बट ये पर्सन उसका यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये पर्सन का ऐसा मानना है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, नॉर्मली ठीक हो जाएगा सब कुछ, है ना। ये पर्सन की एनर्जी ऐसी है कि ये पर्सन अपने आप को बस, है ना, जैसे कि होता है ना कि हम अपने आप को रोक के रखते हैं, तो इसी तरीके से आपके पार्टनर ने अपने आप को रोक के रखा है कि सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे मुझे ये फील होता है कि आपके पार्टनर जो है एक तरीके से आ, अपने आप को एक कहते हैं ना कि बाउंड्री में इन्होंने बांध लिया है, अपने आप को एक सिचुएशन में इन्होंने, है ना, वहाँ पे आ, ये पर्सन है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये भी फील होता है कि ये पर्सन जो है ना, ना देने की चाहत रख रहे हैं अभी फ़िलहाल, क्योंकि इनको लगता है कि ये मेरा कार्मिक पाथ है, सो उसे मैं मुझे एक्सेप्ट करना होगा। मुझे ये भी फील होता है कि जैसे जो है ना आपके पार्टनर जो है ऐसा फील कर रहे हैं, ऐसा सोच रहे हैं कि ये पर्सन अगर कुछ करते हैं तो ये पर्सन हो सकता है कि आ, देखो ये पर्सन किसी को बताना नहीं चाहते हैं आप दोनों के रिश्ते के बारे में, ठीक है। आप दोनों के रिश्ते के बारे में इस पर्सन को कुछ भी नहीं बताना है, किसी से नहीं बताना है, ऐसी भी एनर्जी मुझे फील होती है। मुझे लगता है कि यस अब कार्ड सही है, है ना, यस। सो यस, मुझे ये एनर्जी फील होती है कि आपके पार्टनर को ऐसा लगने लगा है कि मैं क्या ही बताऊं, है ना, क्या ही बताऊं। अप्रिशिएशन का कार्ड क्यों है डिवाइन? ओके, आपके पार्टनर एक जगह स्टक भी हैं, एक ही जगह स्टक हैं, देख रहे हो। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, एंड है मेरे पास यहाँ पे five of swords. Yes, bottom of the deck the star की एनर्जी। देखो आपके पार्टनर के अंदर बैलेंस होना चाहिए, बैलेंस होने की एनर्जी होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं आपके पार्टनर। यहाँ पे ऐसी एनर्जी आ रही है ना कि ये पर्सन बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। आपके पार्टनर के अंदर एक जो कहते हैं ना कि अग्रेसिव नेचर की वजह से कहीं ना कहीं इनको भुगतना पड़ता है, और ये पर्सन भुगत भी रहे हैं, ये पर्सन भुगत रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से भुगत रहे हैं। मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन को कभी-कभी ऐसा लगता है कि ये पर्सन को ईश्वर ने आपको दिया है तो यूनिवर्स को ग्रैटिट्यूड शो करना चाहिए इनको, बट ये पर्सन नहीं कर पाते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन फोकस तो करना चाहते हैं आपके ऊपर, लेकिन इस पर्सन का जो कहते हैं ना कि माइंड मैनिपुलेट किया गया है, माइंड में बहुत निगेटिविटी डाली गई है, उसी निगेटिविटी को सोच करके आपके पार्टनर रुक से जा रहे हैं, रुक से जाते हैं ये पर्सन हमेशा।
मुझे ये भी फील होता है कि ये पर्सन कुछ चीज़ों को भुला नहीं पा रहे हैं, कुछ चीज़ों से ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। ये पर्सन देखो फोकस कर रहे हैं लेकिन फोकस बन नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन को क्लैरिटी नहीं मिल रही है। क्लैरिटी जो होनी चाहिए ना, वो क्लैरिटी इनको मिल ही नहीं रही है। मैं यहाँ पे ये भी फील कर पा रही हूँ जैसे कि आपके पार्टनर और आपके बीच में वो इंतज़ार की घड़ियाँ दिख रही हैं, इंतज़ार करते हुए ये पर्सन दिख रहे हैं कि चलो ठीक है, कुछ टाइम देने के बाद से शायद कुछ हो सकता है कि क्लैरिटी मिल जाए और इस रिलेशनशिप में कुछ बातें आगे बढ़े। सो yes, मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी से कि यस, आपके पार्टनर सक्सेसफुल रिलेशनशिप तो चाहते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल इस रिलेशनशिप को समझने का टाइम भी चाहिए आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर करते हुए आगे बढ़ रहे हैं या कहे तो इस रिलेशनशिप में जाते हुए आगे बढ़ रहे हैं। इस रिलेशनशिप में थोड़ा सा वक्त तो लगेगा, बट ठीक है, वक्त लगेगा लेकिन फिर भी सब कुछ परफेक्ट हो जाएगा। ठीक, ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है। मुझे ऐसा भी फील हो रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो एक आ, कहते हैं ना कि इनडिसीजन, यानी कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो एक जो क्रॉस रोड है, वो क्रॉस रोड बनता हुआ मुझे नज़र आ रहा है। यहाँ पे क्रॉस रोड पे खड़े हैं आपके पार्टनर, इनको डिसीज़न भी लेना है, लेकिन डिसीज़न कैसे ले, क्योंकि इनके अंदर चॉइसेस अवेलेबल है, इनके पास चॉइसेस अवेलेबल है, बेटर चॉइसेस हैं, दोनों तरफ बेटर चॉइसेस हैं, यानी कि ये पर्सन थर्ड पार्टी सिचुएशन में हो सकते हैं। थर्ड पार्टी में होने के बाद से ही इंसान कंफ्यूज होने लगता है कि इसको क्या करना चाहिए, उसको पीछे की तरफ जाना चाहिए या इन दोनों को में से किसी एक को चूज़ करना चाहिए, है ना। आपके पार्टनर इमोशनली डिसीज़न लेना चाहते हैं। ये पर्सन जो है कंफ्यूजन में है, कंफ्यूज्ड हैं कि क्या करे क्या ना करे। मुझे दिखता है कि आपके पार्टनर ने बहुत टाइम आपके साथ स्पेंड किया है, बहुत ज़्यादा टाइम, और ये पर्सन आपको लेकर के ज़्यादा सोच रहे हैं कि आप ऐसे हो, आपकी एनर्जी वैसी है, ऐसा है वैसा है, बहुत सारी चीज़ें। लेकिन अपने आप के ऊपर ये पर्सन डाउट करते हुए दिख रहे हैं, अपने आप के ऊपर बहुत ज़्यादा डाउट कर रहे हैं ये पर्सन। ठीक है, मुझे ऐसा फील होता है कि यस, अपने आप के ऊपर डाउट इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि शायद जो है ना मैं आ, सही नहीं कर रहा हूँ या मुझसे मुझसे वो नहीं हो पाएगा, वो वाली एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत काफ़ी क्लियर दिख रहा है मुझे। ओके, क्वीन ऑफ व्हील का कार्ड है, queen of cups, ace of wands.
डेथ का कार्ड है bottom of the deck. Yes, new beginning यहाँ पे नज़र आ रही है आपके पार्टनर के अंदर। यहाँ की एनर्जी दिख रही है कि पर्सन को जो है ना डिसीजन तो लेना है और कहीं ना कहीं मैंने कहा कि आपके लिए सोच रहे हैं ये पर्सन, आप पे ही ज़्यादा अटक रहे हैं ये पर्सन। या कहें तो आपको एक होता है ना कि आपको कहीं ना कहीं ज़्यादा डिज़र्व करते, मतलब आप ज़्यादा डिज़र्व करते हो, ये सोचते हुए ये पर्सन दिख रहे हैं। ये पर्सन आज सुबह सुबह देखो आपकी बातें, आपकी यादें या आपका दिया हुआ प्यार आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। आपके पार्टनर का एक जो होता है ना कि हाँ अट्रैक्शन पावर भी होती है और वो एक जो फीलिंग्स होती हैं, इमोशंस होते हैं, बहुत हाई लेवल के होते हैं। सो यस, आपके पार्टनर की एनर्जी में मुझे ये भी फील होता हुआ दिख रहा है। आपके पार्टनर और आपके बीच में बहुत प्यार, बहुत इमोशंस, बहुत फीलिंग्स हाईली मुझे नज़र आ रही हैं। साथ ही साथ मुझे ऐसा फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक जो कहते हैं ना कि मतलब आपको जो है ना एज अ ये पर्सन एज अ क्वीन या फिर एज अ किंग ये पर्सन मानते हुए दिख रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप लॉजिकल भी हो, आप इमोशनल भी हो, प्रैक्टिकल भी हो, कब कौन सा डिसीज़न लेना बेहतर रहेगा वो सारी चीज़ें जो है ना आपको पता है। लेकिन इस पर्सन के अंदर जो है ये पर्सन तो अपने आप के ऊपर डाउट करने लगते हैं, ये पर्सन तो अपने आप के ऊपर डाउट कर रहे हैं। सो यस, मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है कि ये पर्सन सोचते हुए दिख रहे हैं कि मुझे उसकी जो है ना हेल्प लेनी होगी। यानी कि यहाँ पे पैशनेट तो आपके लिए है, इनके दिल में जो है आग आपके लिए है, लेकिन थर्ड पार्टी भी यहाँ पे इन्वॉल्व है। थर्ड पार्टी के रूप में कोई भी हो सकता है जिसके बारे में ये पर्सन सोचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, कहीं आप नब्बे परसेंट हो तो कहीं वो पचासी परसेंट है, यानी कि एटी फाइव परसेंट। ठीक है, तो एटी फाइव परसेंट उस पर्सन के लिए फीलिंग्स और नाइन्टी परसेंट आपके लिए फीलिंग्स। तो यस, यहाँ पे वो जो पाँच परसेंट है ना उसी में आपके पार्टनर कन्फ्यूज़न में पड़े हुए हैं। ठीक है, वो एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर दिख रही है। इनका हार्ट चक्र भी ब्लॉक है जिसकी वजह से जो है इनको परेशानी हो रही है लाइफ में, है ना। यहाँ पे दिख रहा है कि इनका हार्ट चक्र काफ़ी ब्लॉक है और हार्ट चक्र के ब्लॉकेजेस के कारण से यहाँ पे ये चीज़ें दिख रही हैं। The hangman, मैंने कहा ना हार्ट चक्रा ब्लॉक है इनका, एकदम काफ़ी क्लियर वे में दिख रहा है। Ten of cups, very nice. Heart chakra block है, इसी की वजह से ये पर्सन स्टक भी हैं, वरना ये पर्सन कब का आपकी तरफ आ गए होते, कब का इन्होंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल सी फैमिली बना ली होती, क्योंकि सपना तो है आपके साथ आगे बढ़ने का, इनका ड्रीम है, इन्होंने ड्रीम देखा है आपके साथ आगे बढ़ने का, क्योंकि आपकी खूबसूरती है या फिर आपके जो एक आपका जो हाई पावर है, हायर एनर्जी है, सो उसको जो है आपके पार्टनर देख पाते हैं, देख पाते हैं कि आप कितना ज़्यादा खुद को बैलेंस करते हो। मुझे जहाँ तक लगता है ना कि आपको फैशन के साथ या ट्रेडिशन के साथ जो चलना काफ़ी अच्छा लगता है, जो कि आपके पार्टनर को बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। आप अपनी ट्रेडिशनल चीज़ों को छोड़ नहीं सकते हो। आपका जो है ना एक फैशन के साथ रहना ठीक है, लेकिन आपको ज़्यादातर वैसे जो है जो है आउटफिट्स पसंद आते हैं जो कि काफ़ी ट्रेडिशनल हो, काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा हो, ठीक है। तो वो चीज़ें जो है ना आप में अंदर देखते हैं आपके पार्टनर और उसको लेकर के जो है ना आप ज़्यादा सीरियस होते हो, ये भी मुझे फील होता है। देखिए आप अपने आप को लेकर के सीरियस होते हो, आपको कन्फ्यूज़न में रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। आप ज़िद्दी भी हो, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो और यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर को कभी-कभी ये लगता है कि यस ज़िद्दी इंसान कभी धोखा नहीं देता है, ठीक है, ज़िद्दी इंसान कभी धोखा नहीं देता है, इसलिए इसके साथ जो है ना फैमिली बनानी काफ़ी अच्छी रहेगी। आपके पार्टनर फैमिली बनाना चाह रहे हैं आपके साथ, फैमिली बनाना एकदम ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप में कहीं ना कहीं वो एक कहते हैं ना कि हाई एनर्जी भी देख रहे हैं, हायर एनर्जी को देख करके आपके पार्टनर आपके तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, या कहें तो आपके तरफ अट्रैक्शन इनका बनता ही बनता है, ठीक। मुझे ऐसी फीलिंग्स, ऐसी वाइब आ रही है कि यस आपके पार्टनर को आपसे प्यार बहुत ज़्यादा है, इमोशनली अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, इमोशनली काफ़ी अटैच है आपके पार्टनर। आपको लेकर के इनके अंदर सीरियसनेस जो बढ़ रही है ना काफ़ी अलग है, सीरियसनेस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आपको लेकर के इनके अंदर जो सीरियसनेस एनर्जी दिख रहा है, दिखाई दे रही है, जो सीरियसनेस मुझे नज़र आ रही है, सच में अनएक्सपेक्टेड है ये, ठीक है। सो ये एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर दिख रही है। ओके, वॉकिंग अवे का कार्ड क्यों है यहाँ पे? Okay, eight of swords, two of swords and है मेरे पास नाइट ऑफ वॉन्ड्स। देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे कार्ड्स क्या बताते हैं। आपके पार्टनर जो है ना अपने आप को जो ब्लेम कर रहे हैं, ten of wands bottom of the deck, देखो यहाँ पे तकलीफ, पेन और अनचाहा सा बर्डन आपके पार्टनर के ऊपर बहुत ज़्यादा है। अनचाहा सा बर्डन बहुत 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 ज़्यादा है जिसको आपके पार्टनर उठा नहीं पा रहे हैं, लेकिन फिर भी इनको है कि हाँ मैंने जो किया है वो मैं करके रहूँगा, या मैंने जो कहा है वो करके रहूँगा। कहे तो फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं या जो भी है, बट यस ये जो पर्सन है ना, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा सीरियस होते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन जो है ना इस सीरियस या फिर कहें तो इस सिचुएशन से बाहर निकलना चाहता है। ये पर्सन नहीं चाहते हैं कि आप दोनों के बीच में कुछ और आए या कैसे भी आए, है ना, वो चीज़ें ये पर्सन नहीं चाहते हैं। ये पर्सन का है कि यार मूव ऑन करो, ठीक है, यहाँ से आगे निकलो, बाहर निकलो, है ना, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि इनके डिसीज़न लेने के बाद से ही कुछ चीज़ें हो पाएंगी। अगर ये पर्सन ऐसे ही कन्फ्यूज़न में रहे, ऐसी ही चीज़ें कन्फ्यूज़न में रहीं, तो ना ये पर्सन अपने करियर में फोकस कर पाएंगे, ना ही अपनी लाइफ में, और ना ही अपनी लव लाइफ में सक्सेसफुल हो पाएंगे, है ना। सो, मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन अब रेडी हैं, अब रेडी हैं रियलिटी को एक्सेप्ट करने के लिए, एक न्यू बिगनिंग को जो है ना लाने के लिए पर्सन रेडी हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि जो जो ये पर्सन अपने आप को ब्लेम कर रहे हैं या क्रॉस रोड पे जिस तरीके से ये पर्सन खड़े हैं, वो क्रॉस रोड पे खड़े रहना क्या इनको वो प्रॉफिटेबल होगा, ये भी एनर्जी दिख रही है। देखो यहाँ पे क्रॉस रोड पे खड़े होकर के डिसीजन न लेना सबसे बड़ी गलती इनकी नज़र आ रही है। ये पर्सन को लग रहा है कि हाँ मैंने उसे दुख दिया, मैंने उसे तकलीफ़ दी, मैंने उसे वो दर्द दिया जो कि शायद वो कभी भुला ना पाए, है ना। तो आपके पार्टनर के अंदर वो दिख रहा है मुझे, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। अब जो है आपके पार्टनर का क्या है, अब आपके पार्टनर ना यहाँ पे डिसीज़न लेना चाह रहे हैं, डिसीज़न लेना बनता है, डिसीज़न लेना ही पड़ेगा, ये एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रही है। आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही प्यारा सा एनर्जी आता हुआ दिख रहा है, जो कि है कि हाँ ये पर्सन को पूरा पैशन हो, पैशनेट होकर के, पैशन के साथ पूरी तरीके से है ना, इनको आगे बढ़ना होगा, इनको क्लैरिटी लानी होगी, अपने जीवन में तो क्लैरिटी लानी ही होगी। सो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि हाँ आपके पार्टनर आपके साथ आगे बढ़ने को रेडी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपके पार्टनर आगे बढ़ कर के इस रिश्ते में काफ़ी ज़्यादा क्लैरिटी लाने की एनर्जी में दिख रहे हैं मुझे, ठीक है। सो यस, काफ़ी पैशन दिख रहा है मुझे और पैशनेट होकर के ही ये पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं। वो एनर्जी में पैशन दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। सो यस, आपके पार्टनर एनर्जी, आपके पार्टनर की एनर्जी काफ़ी बेहतरीन सी है। टू ऑफ व्हील का card, women holding a heart and nine of swords and है मेरे पास टावर। देखो king of wands, okay. So मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है कि आपके पार्टनर जानते हैं कि आप तो इनका वेट कर रहे हो, ठीक है, आप इनका वेट कर रहे हो, नो कांटेक्ट है तो क्या हुआ, बट फिर भी आप इनका वेट कर रहे हो, ठीक है। हाँ, दो सिचुएशन में ये पर्सन कंफ्यूजन में थे, दो लोगों में कंफ्यूजन में थे, जगल कर रहे थे कि क्या करे, किसको चूज़ करे, क्या करे, क्या करे। इसी बीच आप दोनों का ब्रेकअप भी हुआ था, है ना। <clears throat> दो लोगों में कंफ्यूजन होने के कारण से, दो लोगों में कंफ्यूज होने के कारण से आपके पार्टनर ने अचानक से आपसे जो है ना रिश्ता तोड़ दिया था, अचानक से आपसे नो कांटेक्ट जोन में चले गए थे। अब दिख रहा है कि आपके पार्टनर को रियलाइजेशन हो रहा है, अब रियलाइजेशन हो रहा है कि इनको जो है ना वो एक कहते हैं ना कि लाइफ थोड़ी सी बनानी पड़ेगी, ठीक है, चेंज करना पड़ेगा, अपने अंदर चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपके पार्टनर के अंदर वही हो रहा है, नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स, यानी कि तकलीफ़ है, दर्द है, पेन है, है ना, कि आपका साथी ने छोड़ दिया, दो लोगों में कंफ्यूज होकर के, दो लोगों में कंफ्यूजन किस बात की हुई, है ना। जब प्यार करते हो तो प्यार करते हो, प्यार नहीं करते हो तो मत करो, है ना। तो वही वाली एनर्जी मुझे फील हो रही है कि ऐसा आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना मुझे काफ़ी ज़्यादा अलग सी एनर्जी दिख रही है।
दोनों के बीच में अचानक से नो कांटेक्ट जोन आना, अचानक से आप दोनों के बीच में ये परिवर्तन आना, अचानक से आप दोनों एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा अलग अलग होना काफ़ी अलग है, ठीक है। मुझे ऐसी वाइब आ रही है कि यस आपके पार्टनर आपको जो है आपको जो है मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं या आपको जो है एक ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है जहाँ पे आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो एक कहते हैं ना कि थोड़ा सा थोड़ा सा लाइफ में अच्छे तरीके से है ना डील करना, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत, वो इमोशंस दिख रहा है। देखिए आपके पार्टनर को आपकी याद बहुत आ रही है, आपके पार्टनर आपके बगैर सो भी नहीं पाते हैं, ये भी दिख रहा है मुझे। नींद नहीं आती है आपके पार्टनर को, रात में अक्सर उठकर रोने लगते हैं ये पर्सन, ऐसी भी एनर्जी है। आज सुबह सुबह अलग सी ही फीलिंग्स मुझे दिख रही हैं, डीप फीलिंग्स में भी मैं देखूँ तो डीपली मुझे एकदम से आपके पार्टनर के अंदर दिख रहा है कि जैसे कि ये पर्सन को काफ़ी तकलीफ़ होती है, आपको याद करके जो है ना ये पर्सन होता है ना कि अपने आप में कहीं ये पर्सन गुम हो जाते हैं, वो एनर्जी मुझे फील हो रही है, ठीक है। <clears throat> सो यस, मुझे यहाँ की एनर्जी काफ़ी अलग दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा अलग है, ठीक है। मुझे यहाँ की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा अलग दिख रही है। ओके, स्ट्रैटेजी, डिवाइन हमें गाइड करें। Okay, ten of wheel, two of cups and है मेरे पास knight of wheel. Very nice, very very nice. Six of wheel का कार्ड है बॉटम ऑफ the deck. देख रहे हो आप यहाँ पे क्या है, यहाँ पे जो कार्ड है यहाँ है मेरे पास स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी किस चीज़ की प्लानिंग चल रही है आपके पार्टनर के अंदर, आपके पार्टनर प्लानिंग कर रहे हैं, आपके पार्टनर प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं किस बात की, तो ये फैमिली बनाने की, टेन ऑफ व्हील, एक हैप्पी फैमिली है ना बनाने की, दोनों एक दूसरे के साथ बैठे हुए, दोनों एक दूसरे के साथ एकदम इन्वॉल्व होते हुए दिख रहे हो। तो ये पर्सन फैमिली बनाने के लिए जो है ना स्ट्रैटेजी बनाते हुए दिख रहे हैं, प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं, लॉन्ग टर्म जो है ना यहाँ पे जो है ये पर्सन प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं। टू ऑफ कप्स, ये पर्सन जो है ना यहाँ पे दिख रहा है कि आपको जो है ये पर्सन प्रपोज करने वाले हैं, प्रपोजल देने वाले हैं। हाँ, इन और आउट इन और आउट सिचुएशन होती रहती है, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है। ये रिलेशनशिप बनेगा बट टाइम ज़्यादा लगेगा, ठीक है। ये रिलेशनशिप बनेगा बट टाइम ज़्यादा लगेगा, ये भी दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर के अंदर है कि प्लानिंग करके ही हम आगे बढ़ेंगे, हम आगे तो बढ़ना ही है, फैमिली तो बनाने ही है, लेकिन प्लानिंग के थ्रू, ठीक है। प्लानिंग अगर की जाए प्रॉपर तरीके से तो काफ़ी अच्छे तरीके से ये जो रिलेशन है ना वो बन सकता है, ठीक है। तो एक एक करके हम सारी चीज़ों को सही करेंगे। आपके पार्टनर के अंदर है और आपके पार्टनर आपको प्रपोज़ करना चाहते हैं। देखो ये पर्सन थर्ड पार्टी का रास्ता पूरी तरीके से साफ कर देना चाहते हैं कि थर्ड पार्टी को तुम मतलब थर्ड पार्टी को अपनी लाइफ से ये पर्सन एकदम जाने देंगे, ठीक है।
और यहाँ पे थोड़ा टाइम के बाद थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन ये पर्सन आएंगे आपके करीब, ठीक। नाइट ऑफ व्हील का कार्ड है, देख रहे हो कितना पैशन है, कितना ज़्यादा एक होता है ना कि हाँ अब मुझे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, अब मुझे आना है, मुझे आना है, मुझे आना है, तो वो वाली एनर्जी मुझे फील हो रही है। <clears throat> सो यस, आपके पार्टनर स्ट्रैटेजी बनाते हुए दिख रहे हैं, प्लानिंग करते हुए दिख रहे हैं और प्लानिंग के थ्रू ही ये पर्सन आगे बढ़ेंगे। एनजाइटी आया है, एनजाइटी की एनर्जी आई है। सो यस, एनजाइटी की एनर्जी क्यों है यहाँ पे, डिवाइन हमें गाइड करें। Page of cups, five of cups, three of wheel, okay, seven of wheel. देखो पास्ट में इन्होंने जो किया है उसको लेकर के ये पर्सन को एनजाइटी स्ट्रेस होता है। पास्ट में जो भी किया है इस पर्सन ने, थर्ड पार्टी को चूज़ करके आपको यहाँ पे आपके प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया, या एक होता है ना कि हाँ आपको छोड़ करके ये पर्सन चले गए, ये एनर्जी दिख रही है। थर्ड पार्टी की वजह से ही जो है ये पर्सन को पेन मिला है। यहाँ पे थर्ड पार्टी की वजह से ही इनको जो है काफ़ी पेन मिला है। इन्होंने अपनी लाइफ का बहुत गलत डिसीज़न लिया, इनको अफसोस होता हुआ दिख रहा है, बहुत ज़्यादा अफसोस होता हुआ दिख रहा है कि आपके रहते थर्ड पार्टी के पास ये पर्सन चले गए, प्रपोजल दे दिया, थोड़े टाइम के लिए ही भले वो रिश्ता था, बहुत शॉर्ट टर्म के लिए वो रिश्ता था, लेकिन इस पर्सन ने प्रपोजल तो थर्ड पार्टी को ही दिया था ना, थर्ड पार्टी को दे करके और फिर आपके साथ दगाबाजी की, और अब दिख रहा है कि अब ये पर्सन को अफसोस हो रहा है, इसीलिए तो इनको एनजाइटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, रोते हुए दिख रहे हैं, रात को नींद नहीं आ रही है आपके पार्टनर को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने ये सब कुछ जानबूझ के किया था, अनजाने में इन्होंने कुछ नहीं किया है कि थर्ड पार्टी के साथ चले गए और मौज मस्ती की और अब जो है ना इनकी आंखें खुल रही हैं। तो ये पर्सन जानबूझ करके गए थे, थर्ड पार्टी ने इनके गले में वो फंदा डाल करके नहीं बुलाया था अपने करीब, है ना। ये पर्सन जानबूझ के ये पर्सन गए थे, दिल फेंक किस्म के इंसान हो सकते हैं आपके पार्टनर, बट हाँ सही समय पे इनको रियलाइजेशन हो गया है, इनको ये रियलाइजेशन हो गया है कि नहीं थर्ड पार्टी नहीं मेरे लिए परफेक्ट है, मेरे लिए मेरा पार्टनर परफेक्ट है, ठीक है। तो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है, इसीलिए ये पर्सन को एनजाइटी हो रही है, स्ट्रेस हो रहा है, ये पर्सन का दिल जो है, कहते हैं ना कि <clears throat> दिल बैठा जा रहा है, ठीक है, तो वो दिख रहा है मुझे आपके पार्टनर के अंदर। Okay, angel of love, angel of love की एनर्जी क्यों है यहाँ पे? Okay, king of swords, six of wheel and है मेरे पास एस ऑफ स्वॉर्ड्स का card, bottom of the deck hermit का कार्ड। ये पर्सन काफ़ी अकेले हो गए हैं, है ना, काफ़ी अकेले हो गए हैं और अकेलेपन में ही सब कुछ एहसास होता है, किसी की वैल्यू, किसी की रिस्पेक्ट या किसी के साथ क्या हुआ था, वो सारी चीज़ें हम अकेलेपन में ही जो है ना रियलाइज़ कर पाते हैं, सोच पाते हैं, समझ पाते हैं। वही आपके पार्टनर के अंदर हुआ है। आपके पार्टनर ने अपना लॉजिक लगाया है, अपना दिमाग लगाया है।
ये पर्सन ने अपना लॉजिक लगाया है, सिर्फ इमोशंस के साथ ये पर्सन नहीं सोचते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी लॉजिक लगाया है इस पर्सन ने। काफ़ी ज़्यादा लॉजिक लगाने के बाद से इनको समझ में ये आया है, क्लैरिटी आई है इनको। सबसे पहले तो क्लैरिटी दिख रही है कि हाँ मेरे लिए कौन परफेक्ट है कौन नहीं है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपने इनको इतना ज़्यादा प्रेम दिया है, इतना ज़्यादा अटैचमेंट दिया है, इतना अच्छा फील करवाया है कि एज अ फ्रेंड, ठीक है, मतलब अपने जीवन में जो इंसान, मतलब अपने जीवन में एक होता है ना कि जो खोजता है कि हाँ मेरे को कोई समझने वाला चाहिए, ठीक है, जिससे मैं अपनी बातें कह सकूँ, जिसके सामने मैं अपनी बातें रख सकूँ, है ना, तो वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में सिक्स ऑफ व्हील का कार्ड है। सिक्स ऑफ व्हील की एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर दिख रही है कि हाँ आपके साथ इक्वल गिव एंड टेक करना है आपके पार्टनर को, इक्वल गिव एंड टेक करके इस रिश्ते को जो है ना यहाँ पे आगे बढ़ाना है। यहाँ पे ये पर्सन को जो है ना यहाँ पे दिख रहा है कि क्लैरिटी आ चुकी है कि आप इनसे कितना प्यार करते हो। आपने तो प्यार ही प्यार दिया है, इनके ऊपर प्यार ऐसे करके लुटाया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या है, आपके पार्टनर ने वो प्यार एक्सेप्ट ही नहीं किया। ये पर्सन तो थर्ड पार्टी के चक्कर में चले गए थे, लेकिन ये पर्सन जब लॉजिक लगा रहे हैं ना तो इनको प्यार आपका ट्रू दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि हर मुश्किल वक्त में आप इनके साथ खड़े रहे हो, कोई और खड़ा नहीं रहा है। हर मुश्किल वक्त में आपने इनका साथ दिया है, आपने इनकी केयर की है, ठीक है, आपने इनको पूछा है कि हाँ क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तुम ठीक हो कि नहीं हो, सब कुछ सब कुछ आपने किया है। सो ये मुझे नज़र आ रहा है। केयरिंग प्रोटेक्शन का कार्ड क्यों है? King of wands, okay, queen of swords and justice, okay. Bottom of the deck है यहाँ पे eight of wands, very nice. So yes, आपके पार्टनर तो आपसे बात भी करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, और मुझे दिख रहा है कि आपका जो केयरिंग नेचर है, आपके पार्टनर ने उस चीज़ को नोटिस किया है। यस, आपके अंदर की एनर्जी आपके पार्टनर ने नोटिस किया है। ये पर्सन ऐसा नहीं है कि ये पर्सन आपसे बात नहीं कर, सॉरी, आपसे बात नहीं कर रहे हैं या आपसे नो कॉन्टैक्ट जोन में है तो आपकी कोई खबर ही नहीं है। खबर सब कुछ है, सब कुछ खबर है, लेकिन ये पर्सन उस समय आ नहीं रहे थे क्योंकि इनको लगता था ना कि आप इनको माफ़ नहीं करोगे, क्योंकि आपका नेचर वैसा नहीं है कि अगर तुमने गलती करी तो मैं तुम्हें आराम से माफ़ कर दूंगी, नहीं, तुम्हें सज़ा मिलेगी, सज़ा मिलेगी, ठीक है, वो वाली एनर्जी है। देखिए, आपके पार्टनर को रियलाइजेशन बहुत अच्छे तरीके से हुआ है, इसलिए जस्टिस देने की बात आपके पार्टनर की एनर्जी दिख रही है। जस्टिस तो देना पड़ेगा इनको, है ना, जस्टिस तो देना पड़ेगा, क्योंकि इन्होंने जो किया है वो बहुत गलत किया है, बहुत ज़्यादा गलत किया है। इन्होंने गुनाह किया है आपका दिल तोड़ करके, इन्होंने बहुत बड़ी गलती करी है। और मुझे केयरिंग कनेक्शन का कार्ड क्लियर दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को जो है ना अब आपकी बहुत ज़्यादा परवाह है, बहुत ज़्यादा हाईली एनर्जी में दिख रहा है कि अब आपके पार्टनर जो है ना अब आपकी केयर करना चाहते हैं। जिस तरीके से आपने इनकी केयर की है ना, अब दिख रहा है कि अब इनको जो है ना आपकी केयर करनी पड़ेगी, ठीक है। अब आपकी केयर करनी ही पड़ेगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में सब कुछ सब कुछ सब कुछ बहुत अच्छे तरीके से होने के चांसेस हैं, ठीक है। Four of wheel, page of wheel and है मेरे पास चैरियट की एनर्जी। एकदम किसी की जेलसी की वजह से आपको ये सारी चीज़ें झेलनी पड़ी है ना। पेज ऑफ स्वॉर्ड्स, यस, आपके पार्टनर के मैच्योर बिहेवियर ना होने की वजह से भी बहुत सारी चीज़ें झेलनी पड़ी। तो अब दिख रहा है कि अब आपके पार्टनर को मैच्योरिटी मुझे नज़र आ रही है। अब जो है आपके पार्टनर आपकी तरफ सोचते हुए दिख रहे हैं। अब आपके पार्टनर को ये हो गया है कि भाई मुझे जो है ना वो रिलेशनशिप तो चाहिए, मुझे मेरा पार्टनर चाहिए, मुझे मेरे पार्टनर के साथ जो रिलेशनशिप है उसको प्रोटेक्ट करना है। सो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में। आपके पार्टनर की आंखें काफ़ी ज़्यादा खुल गई हैं। <laughs> ये पर्सन अब दिख रहा है कि समय के साथ जो एक होता है ना कि परिवर्तन करना, तो परिवर्तन होता हुआ भी दिख रहा है मुझे। काफ़ी अच्छी वाइब है, काफ़ी अच्छी एनर्जी है। सो यस, मैं कहूँगी कि यस यस लाइफ काफ़ी अच्छी गुजरेगी, क्योंकि यहाँ पे डिसीज़न ले लिया गया है आपके लिए, आपके पार्टनर ने डिसीज़न ले लिया है आपके लिए। सो टेंशन लेने वाली कोई बात है नहीं, ठीक है। सो पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव थिंकिंग कीजिए। अपने पार्टनर को गाली गलौज मतलब देना है ना बहुत गलत है, और किसी को भी अगर हम गाली देते हैं ना तो हम अपना कर्मा ख़राब करते हैं, ठीक है। तो गाली गलौज तो बिल्कुल भी ना करें, ठीक। चलिए देखते हैं क्या कार्ड्स निकल के आते हैं एज एडवाइस। एडवाइस के रूप में क्या कार्ड्स निकल के आते हैं, डिवाइन हमें गाइड करें। एडवाइस क्या देना चाहेंगे डिवाइन हमें? Okay, listen to your intuition. आप अपनी इंट्यूशन को सुनिए, ठीक है। आपका दिल क्या कहता है, अपनी इंट्यूशन को सुनिए। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, इंट्यूशन को सुनिए आप, ठीक है। इंट्यूशन को सुनेंगे तो आपको ज़्यादा परफेक्ट जो है डिसीज़न लेने में हेल्प होगी, ठीक है। अनलाइकली, देखो यहाँ पे जो है ना आप थोड़ा सा डीपली सोचो, आपका दिल आपका मन आपका क्या कहता है आपको लेकर के, उसके बारे में कह रहा है। और यहाँ पे ये कार्ड बता रहे हैं डिवाइन की तरफ से जो कार्ड आए हैं, एंजल्स की तरफ से जो कार्ड आए हैं कि देखो ये जो चेंजेस है ना ये बहुत बड़े चेंजेस होने वाले हैं और हैप्पी चेंजेस होंगे। बहुत कुछ आ रहा है आपकी लाइफ में जिसको आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। सो एक्सेप्ट करने के लिए क्लेम कीजिए आज ही इस रीडिंग को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और <laughs> आपको पता है कि मैं क्या कह रही हूँ, शेयर भी कीजिए <laughs> ताकि आपकी हेल्प हुई किसी और की भी हेल्प हो सके। किसी और के बारे में भी सोचिए कि आप किसी की कैसे हेल्प कर सकते हैं, इसलिए शेयर कीजिए वीडियो को, ताकि उनके अंदर भी जो चल रहा होगा कम से कम उनको भी तो गाइडेंस मिल पाएंगी ना मेरे थ्रू, है ना, आपके थ्रू, तो उनकी ब्लेसिंग्स भी तो आपको मिलेंगी ना, है ना। तो वो चीज़ें करनी चाहिए आपको, हेल्प कीजिए किसी की, तभी आपकी कोई हेल्प करेगा, है ना। तो चलिए आज की रीडिंग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। और अगर आप चाहते हैं मुझसे पर्सनल tarot reading लेना, अगर आप चाहते हैं मुझसे tarot card reading लेना या कुंडली रीडिंग लेना, तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, वहाँ से कांटेक्ट कीजिए। और जो भी रीडिंग होती है, पेड रीडिंग होती है, पेड सर्विस है हमारे यहाँ, जो भी सर्विस है, ठीक है। तो आप क्रिस्टल्स, एनर्जाइज ब्रेसलेट लेना चाहते हैं, ट्री, पिरामिड, बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने ये पहना है सेलेनाइट का ब्रेसलेट, है ना। तो अगर आपको एनर्जाइज चाहिए, है ना, तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके बेनिफिट्स मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, क्या बेनिफिट्स हैं क्या नहीं है, सब कुछ बताऊंगी, ठीक है, जिससे आपको भी पता चल जाएगा कि ये जो ब्रेसलेट है कैसे काम करता है, आपके ऊपर कैसे काम करेगा और आप इसको कैसे वियर कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं अधिक से अधिक जानकारी, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। हम मिलेंगे आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।